हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल engineeringroute में। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि फ्रेंड्स जब हम अपनी स्लैब की कास्टिंग गर्मियों में करवाते हैं तो हमें कुछ इस प्रकार की प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है, जैसा कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। एक साइड से तो हम स्लैब की कास्टिंग करा रहे हैं और दूसरी साइड जहाँ पे कास्ट हो चुके हैं वहाँ पे क्रैक्स आने शुरू हो गए, क्योंकि फ्रेंड जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है गर्मियों के टाइम में, और उस टाइम स्लैब की कास्टिंग कराते समय बहुत सी बातों का ध्यान रखना पड़ता है, क्योंकि फ्रेंड यदि हमारा कंक्रीट जल्दी सूखेगा तो उसमें इस प्रकार के क्रैक्स आएंगे और इसे हम कैसे अवॉइड कर सकते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। क्योंकि फ्रेंड्स जब आपके स्लैब में ऐसे क्रैक्स आएंगे तो आपको इसके रिपेयर करने का खर्चा बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और जो कंक्रीट की लाइफ है, जो हमारी छत की मजबूती होगी वो काफ़ी कम हो जाएगी, और एक तो मजबूती भी ख़त्म होगी और दूसरी इसकी लाइफ भी कम हो जाएगी। तो फ्रेंड्स इसका सोल्यूशन मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताऊंगा। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो यार, और बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करना ताकि आपको मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन भी मिलती रहे। तो फ्रेंड जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे हम अभी स्लैब की कास्टिंग करा रहे हैं, और यदि आप सोचते हैं कि कंक्रीट में पानी को थोड़ा बढ़ा दीजिए, गर्मी के टाइम में जल्दी ना सूखे, तो ये भी आप गलत कर रहे हैं। आप कंक्रीट में पानी को भी ज़्यादा नहीं बढ़ा सकते, क्योंकि फ्रेंड्स कंक्रीट में पानी ज़्यादा बढ़ाने से भी जो कंक्रीट की मजबूती है वो लगभग ख़त्म हो जाती है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि यदि आप अपने स्लैब की कास्टिंग करवा रहे हैं और स्लैब आपकी जो डाउन बीम वाली है, तो यहाँ पे मैंने अक्सर देखा है कि लोग ऐसी गलतियाँ करते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो बीम को यहाँ पे पहले ही इन्होंने भर दिया है, और लगभग हर जगह पे ऐसे ही करते हैं। जब मिक्सचर से हम जो स्लैब की कास्टिंग कराते हैं तो लोग अक्सर यही करते हैं कि जो बीम है उसे पहले ही भर देते हैं और स्लैब की कास्टिंग बाद में शुरू करते हैं ताकि काम जल्दी से ख़त्म हो जाए। तो फ्रेंड्स इससे एक तो आपको बहुत ज़्यादा नुकसान ही होता है, क्योंकि फ्रेंड्स मैं आप लोगों को बता दूँ कि जो बीम में हमने कंक्रीट भर दिया है वो टेम्परेचर ज़्यादा होने की वजह से जल्दी सूख जाएगा, और जब हम अपने स्लैब की कास्टिंग करेंगे, जैसे कि फ्रेंड्स आपको यहाँ पे देख रहा होगा कि बीम यहाँ पे पहले ही भर दिया है और स्लैब की कास्टिंग बाद में कर रहे हैं, तो जब तक ये कास्ट करते करते पीछे आएंगे तब तक बीम में जो कंक्रीट है वो पूरी तरह से सूख जाएगा, और जब बीम का कंक्रीट सूख जाएगा तो स्लैब और बीम का जॉइंट प्रॉपर नहीं बनेगा। क्योंकि फ्रेंड यहाँ पे देखिए जो कंक्रीट है यहाँ पे सूखने लगा, और जब इसके ऊपर स्लैब का मटीरियल डालेंगे तो इसका प्रॉपर बॉन्ड नहीं बनेगा, यहाँ पे जॉइंट्स पड़ जाएगा, और जॉइंट्स पड़ने की वजह से यहाँ पे काफ़ी चांसेस है कि आपकी जो स्लैब है वो लीकेज भी करेगी। तो ये तो गलती आप मत कीजिएगा कभी भी, क्योंकि फ्रेंड्स इससे आपका ही नुकसान है। और दूसरा यहाँ पे मैं आप लोगों को बता दूं कि जब आप गर्मियों में स्लैब की कास्टिंग करा रहे हो और आपको पता है जो मौसम है, मौसम में जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा है, तो आपको ऐसी चीज़ों का पहले अरेंज करके रखना होता है। जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा होगा एक साइड से जो स्लैब की कास्टिंग हो रही है, दूसरी साइड जहाँ पे कास्ट हो चुकी है वहाँ पे हमने क्यूरिंग टाइट बिछा दी है, और क्यूरिंग टाइट बिछाने के बाद इसको गीला कर दिया है, या पहले ही आप गीला करके इसके ऊपर बिछा दीजिए ताकि जो स्लैब में जो मॉइस्चर है वो बना रहे। क्योंकि फ्रेंड्स इससे आप इस प्रकार के क्रैक्स को अवॉइड कर सकते हैं, और जो इस प्रकार के क्रैक्स अगर आपके स्लैब में आ गए तो आपका बहुत ज़्यादा नुकसान ही होगा, क्योंकि फ्रेंड्स जो स्लैब है वो आपकी लीकेज करेगी ही करेगी, इसमें कोई दो राय नहीं है। और इसकी जो रिपेयर करने की कॉस्ट है, आपको स्लैब को वाटर प्रूफ कराना पड़ेगा, उसका खर्चा आपको अलग से पड़ जाएगा। तो इस प्रकार की आपको प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े उसके लिए आपको ये काम करना होगा कि आपको पहले ही जो प्लास्टिक की शीट्स होती हैं वो भी आप हो सके तो अरेंज कर लीजिए और एक साइड से आपकी स्लैब कास्ट होती जाएगी और दूसरी साइड आपको प्लास्टिक की शीट बिछाते ही रहना है। या तो आप ये कर सकते हैं कि आप क्योरिंग टाइट यहाँ पे बिछा सकते हैं, जैसा कि मैंने आप लोगों को पहले ही बताया था। क्यूरिंग टाइट बिछा के आप स्लैब के पीछे पीछे बिछाते ही जहाँ जहाँ आपकी स्लैब की कास्टिंग हो चुकी है। और स्लैब की कास्टिंग होने के बाद अगले दिन आप कोशिश कीजिए कि जो स्लैब है उसे पानी से पूरा ही भर दीजिए, क्योंकि फ्रेंड्स यदि आप ऐसा नहीं करेंगे तो आपकी जो स्लैब की मजबूती है वो लगभग ख़त्म हो जाएगी और क्यूरिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है किसी भी कंस्ट्रक्शन साइट के लिए, किसी भी कंस्ट्रक्शन वर्क के लिए। तो फ्रेंड्स उम्मीद करता हूँ आप सभी को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी और वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी ज़रूर कर लीजिएगा फ्रेंड्स। तो आज की वीडियो में इतना मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।